हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग Five Kingdom Classification चैप्टर कर रहे हैं। आज हम लोग फाइलम वर्टिब्रेटा के पाँचों क्लास के बारे में पढ़ेंगे। पहला जो क्लास है वर्टिब्रेटा का वो है पाइसेस, यानी मछलियाँ। क्लास पाइसेस जो है ये कंप्लीटली मछलियों से डील करता है और फिशेस जो है उनमें टू चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। जैसे ह्यूमन बींग्स में कितने चैम्बर हैं? फोर। लेकिन पाइसेस कैटेगरी के जितने भी एनिमल्स हैं जो वर्टिब्रेटा हैं उनमें टू चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। ये गिल्स के मदद से ब्रीथ करते हैं और ये सारे कोल्ड ब्लडेड या पोइकिलोथर्मल एनिमल्स हैं, यानी बाहर का टेम्परेचर जब कम या ज्यादा होता है तो उसके अनुसार ये अपने बॉडी टेम्परेचर को कम या ज्यादा कर पाते हैं, जिसके वजह से ये अपने आप को बॉडी टेम्परेचर को एडजस्ट करके अडेप्ट करते हैं, जीते हैं। इनमें स्केल्स पाया जाता है पूरे बॉडी में और इनमें फिन्स पाया जाता है जिसके मदद से ये तैरते हैं। इनमें कोई लिम्स नहीं पाया जाता। पाइसेस कैटेगरी के वर्टिब्रेटर को दो कैटेगरी में सब डिवाइड किया गया है, यानी क्लास पाइसेस दो अलग-अलग सब क्लासेस में डिवाइडेड है। एक है आपका कार्टिलेजिनस फिश, ऐसे फिश जो कार्टिलेज के बने हैं, उनमें बोन नहीं पाया जाता, उनका शरीर जो है वो कार्टिलेज से बना होता है, जिसकी वजह से वो बहुत लचीले होते हैं। जैसे एग्जाम्पल आपका हो गया शार्क, डॉगफिश और स्केट्स। इनके बॉडी में कार्टिलेज होने की वजह से ये काफी लचीले होते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं। वही जगह दूसरा कैटेगरी जो आ गया वो है बोनी फिशेस। इनका शरीर बोन से बना होता है, हार्ड स्ट्रक्चर है बोन, कार्टिलेज के जैसा फ्लेक्सिबल नहीं होता, हार्ड होता है। तो जितने भी तरह के कार्प्स हैं, रोहू, कातला, ये सब, और रोचेस, हेरिंग्स, ट्राउट्स, ये सब बोनी फिशेस हैं। फिशेस में पाया जाता है गिल्स, जिसके मदद से वो ब्रीथ करते हैं। अगर वो गिल्स कवर्ड है, गिल कवर से अगर कवर्ड है तो वो सारे बोनी फिशेस हैं, ये पहचानने का तरीका है। और अगर गिल कवर नहीं है, यानी गिल्स जो है वो गिल कवर से ढके हुए नहीं है, तो वो सारे कार्टिलेजिनस फिशेस होते हैं, जैसे शार्क। नेक्स्ट क्लास आ जाता है आपका एम्फीबिया। वर्टिब्रेटा में सेकंड क्लास है एम्फीबिया। एम्फीबिया जैसे कि आप लोग पहले भी छोटे क्लासेस में पढ़े हैं कि ऐसे एनिमल्स हैं जो लैंड और वाटर दोनों में रह पाते हैं। So they can live partly on land और पार्टली इन वाटर, जैसे फ्रॉग, टोड, सैलामेंडर, नीवट, ये सब एम्फीबियंस हैं।
इनका जो बॉडी है वो बॉडी स्पेशली अडेप्टेड है लैंड और वाटर दोनों में रहने के लिए, यानी ये गिल्स के मदद से भी ब्रीथ करते हैं अपने अर्ली लाइफ में जब वो लार्वा स्टेज में होते हैं, और जब एडल्ट स्टेज में पहुँचते हैं तो उनमें लंग्स होता है जिसके मदद से वो एयर से ब्रीथ कर सकते हैं। इनका बॉडी जो है वो स्लाइमी होता है और स्केल्स नहीं पाए जाते। ईयर ड्रम जो है वो स्किन के सरफेस में पाया जाता है और ये पेंटाडेक्टाइल वाले लिम्स पाए जाते हैं इनमें, यानी फाइव फिंगर वाले लिम्स पाए जाते हैं। इनका हार्ट थ्री चेम्बर्ड है। तो देखो पाइसेस के केस में टू चेम्बर्ड था, लेकिन एम्फीबिया के केस में थ्री चेम्बर्ड, और ये भी कोल्ड ब्लडेड हैं पाइसेस के जैसे, यानी अपने बॉडी टेम्परेचर को अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट कमा या ज्यादा कर सकते हैं, कम कर सकते हैं या ज्यादा कर सकते हैं, जैसा टेम्परेचर होगा उसके अनुसार सर्वाइव करने के लिए। तो यहाँ इवोल्यूशन का एक पर्टिकुलर आप तरीका देख पा रहे हैं कि पहले टू चेम्बर्ड, फिर थ्री चेम्बर्ड, इस तरह से देखिए पहले सिर्फ पानी में रहने वाले, ये कुछ पानी कुछ लैंड में रहने वाले। इसी तरह से थर्ड क्लास जब आता है रिप्टाइल, तो रिप्टाइल जो है वो पूरे के पूरा जो है ये लैंड में पाए जाने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं, और रिप्टाइल्स जो हैं ये पूरी तरह से लैंड में रहने के लिए अडेप्टेड हैं। इनके जो अंडे होते हैं उनमें एक लेदरी शेल होता है कैल्शियम का, जिसके वजह से वो, अ, उनके उसके अंदर में एग्स रहते हैं और वो उससे लार्वा, अ, जो यंग वन से वो, अ, जन्म लेते हैं। ये लंग्स के मदद से ब्रीथ करते हैं। तो देखिए पाइसेस सिर्फ गिल्स के मदद से ब्रीथ करता था, एम्फीबिया के केस में, अ, अर्ली स्टेजेस में गिल्स से वो ब्रीथ करते हैं, बड़े होने के बाद लंग्स से करते हैं। अब देखिए रेप्टाइल के केस में पूरा लंग्स से वो ब्रीथ करते हैं, और इनका जो हार्ट है वो थ्री चेम्बर्ड हार्ट है। तो देखिए पाइसेस में दो चेम्बर्ड था, एम्फीबिया के केस में जब वो आया तब वो, अ, पार्टली, अ, थ्री चेम्बर्ड में आया, फिर रेप्टाइल के केस में पूरी तरह से थ्री चेम्बर्ड हुआ, जहाँ वेंट्रिकल्स जो है वो नीचे का डिवाइड हो जाता है और स्किन जो है उसमें हॉर्नी स्केल्स पाया जाता है। ये भी कोल्ड ब्लडेड हैं और इनके शरीर में, अ, ईयर ड्रम जो है वो at the bottom of the, uh, depression आपके स्किन में पाया जाता है। और जितने एग्जाम्पल्स हैं वो है lizard, snake, tortoise, turtle, crocodile, alligator, घड़ियाल, और ये सब जो है वो, अ, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए बता रहा है कि they are found in the rivers of India, Malaysia and Myanmar. इसके बाद का जो आपका क्लास है वो है एविस। एविस बेसिकली बर्ड्स के लिए आते हैं। बर्ड्स जो है वो लंग्स के मदद से ब्रीथ करते हैं।
इनके एक्सोस्केलेटन जो है वो एक्सोस्केलेटन जो है वो एडेप्टेड और मॉडिफाइड होकर विंग्स बन गए हैं, यानी फोर लिम्स जो है वो फोर लिम्स विंग्स बन गए हैं जिसके वजह से वो उड़ पाते हैं। इनमें स्केली लेग्स पाया जाता है, इनके हार्ट फोर चेम्बर्ड है। तो धीरे धीरे देखिए अब इवोल्यूशन में टू चेम्बर्ड से थ्री चेम्बर्ड और थ्री चेम्बर्ड से फोर चेम्बर्ड हार्ट आपको बर्ड्स में मिल रहा है। बॉडी स्ट्रीमलाइंड है, यानी बॉडी जो है वो एरोप्लेन जैसा स्ट्रीमलाइंड वाला स्ट्रक्चर है, सामने जो है वो पॉइंटेड है, फिर वो बल्ज है, फिर लास्ट में पॉइंटेड है, स्ट्रीमलाइंड बॉडी। स्केलेटन जो है वो बहुत ही हल्का होता है, हड्डियाँ जो है वो हॉलो होती हैं, अंदर हवा भर जाने की वजह से वो लाइट और ज़्यादा हल्की हो जाती हैं और हवा में आसानी से उड़ पाती हैं। अभी तक जितने भी ऑर्गेनिज्म्स आपने पढ़े वो सारे कोल्ड ब्लडेड थे, लेकिन एविस जो है वो वार्म ब्लडेड एनिमल है। वार्म ब्लडेड यानी होम्योथर्मल एनिमल्स, यानी ये अपने बॉडी टेम्परेचर को इन्वायरमेंट के टेम्परेचर से एडजस्ट नहीं कर पाता है। यानी अगर आपका टेम्परेचर ज़्यादा हो तो उसके आधार पर ये अपने बॉडी टेम्परेचर को कम नहीं कर पाएगा, और अगर इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बहुत कम हो तो अपने बॉडी टेम्परेचर को बढ़ा भी नहीं पाएगा, यानी बॉडी टेम्परेचर घटा और बढ़ा नहीं पाते हैं। ये अंडे देते हैं और इनके अंडे जो है वो कैलकेरस सेल्स शेल्स, यानी उनमें एक, अ, कैल्शियम का एक लेयर होता है जिसके अंदर में यॉक सुरक्षित रहती है। मैमेलिया नेक्स्ट क्लास है। मैमेलिया में आपका आ जाता है ऐसे एनिमल्स जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं, they give birth to their young ones, इसीलिए इसे विविपेरस एनिमल्स भी कहा जाता है। तो अभी तक जितने भी एनिमल्स आपने पढ़े वो सारे अंडे देते थे, यानी अंडे से फिर नए ऑर्गेनिजम्स डेवलप होता है। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अंडे से डेवलप होते हैं उसे ओविपेरस एनिमल्स कहते हैं। लेकिन मैमेलिया में देखा जाता है कि बच्चे जो है वो मैमल्स अपने शरीर में उन्हें बड़ा करते हैं फिर जन्म देते हैं, तो इसलिए इसे विविपेरस एनिमल्स कहा जाता है। विविपेरस एनिमल्स में ह्यूमन बींग्स आ जाते हैं और आते हैं आपके cat, dog, cow, sheep, rat, bat, seal, monkey, apes, ये सब जो है ये मैमेलिया कैटेगरी में आते हैं। ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं दो तरह के, अ, एनिमल, जैसे एक आपका स्पाइनी आंट ईटर एकिडना और डक बिल्ड प्लेटिपस। ये दो जो है ये अंडे देते हैं, लेकिन ये दो मैमल्स के कैटेगरी में है क्योंकि इनमें मैमरी ग्लैंड्स पाया जाता है और हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स बॉडी में होने के कारण ये मैमेलिया कैटेगरी में रखे गए हैं। तो दो एक्सेप्शंस हैं इसमें। मैमल्स के शरीर में स्किन में हेयर्स पाए जाते हैं और लंग्स जो है उसके नीचे एक डायफ्राम बोल के एक स्ट्रक्चर है, मस्कुलर लेयर, जो एब्डोमेन को थोरैक्स से अलग करता है और ब्रीदिंग में मदद करता है। हार्ट फोर चेम्बर्ड है और एक्सटर्नल ईयर्स यानी जो आपके कान है, उस कान में एक्सटर्नल ईयर्स पिन्ना पाया जाता है। और मेल के केस में जो मैमल्स में मेल है उसमें टेस्टिस जो है वो स्क्रोटम नाम के एक थैली में अलग से बॉडी में अलग तरह से बाहर के तरफ में स्ट्रक्चर में वो पाया जाता है। इस तरह से आपका सारा जितना भी क्लास था मैमल, मैमेलिया, एवेस, रेप्टिलिया, एम्फीबिया और पाइसेस, ये सब वर्टिब्रेट्स के अलग-अलग क्लासेस थे जो आज हम लोग कर लिए। ये चैप्टर आज यहाँ एंड हो गया। हम लोग थोड़ा एक्सरसाइज अब देखेंगे। यहाँ मैचिंग में एक से ज्यादा भी आपका ऑप्शन हो सकता है। जैसे देखिए नंबर सिक्स जो है आपका बैक्टीरिया, वो मोनेरा भी है और प्रोकैरियोट भी है। वही जगह पाइन जो आपका कॉलम वन में है ये जिम्नोस्पर्म भी है और प्लांटी भी है। वहीं आपका फाइव नंबर में मॉस जो है वो प्लांटी में भी आता है और ब्रायोफाइट भी है। तो एक से अधिक कैटेगरी होने से भी आपको यहाँ पर इस तरह से पॉइंट आउट करने दिया जा सकता है। इस मैचिंग में एम्फीबिया के लिए यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है और पीजन जो है वो एविस है, बर्ड्स कैटेगरी में आता है, एम्फीबिया नहीं, इसीलिए ये ऑप्शन रह जाएगा। और यहाँ पर ये रीजन पूछा है तो रीजन में आप लिखेंगे क्योंकि एम्फीबिया कॉलम वन का और पीजन कॉलम टू का इसलिए मैच नहीं हो पा रहा है क्योंकि पीजन जो है वो एविस कैटेगरी में आता है, एम्फीबिया में नहीं। एम्फीबिया का एग्जाम्पल हो सकता है फ्रॉग, नीवट, टोड, ये सब एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। तो इस तरह से एक्सरसाइज भी आप लोग देखें और बाकी के एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर आप लोग सॉल्व करेंगे, फाइल में लिखेंगे और हो सके तो लिख, लिखना आप लोग शुरू कर दीजिए। काफ़ी चैप्टर्स हो गया है अभी तक, उन सबको आप लोग अगर कॉपी बनाए हैं तो उस कॉपी में आप लोग बनाइए, लिखिए, डायग्राम है तो उसको कंप्लीट करिए। जब भी ऐसा होगा कि आप लोगों को बोला जाएगा कि आप लोग कॉपी जमा करिए तो उस समय आप लोगों के पास कॉपी होनी चाहिए।
ये एग्जाम पर्पस के लिए जरूरी रहेगा। Thank you.